हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है standard wire versus solid wire. अभी इन दोनों में से हमारे लिए बेस्ट कौन सा रहेगा ये हमें आज जानना है, लेकिन ऐसे सादे सुदे ढंग से नहीं, हम लोग एकदम टेक्निकल तौर पर हम लोग इसको डिटेल में सीखने वाला है कि Standard Wire और Solid Wire में से हमारे लिए फ़ायदेकारक या हमारे लिए सबसे बेहतर कौन सा है। ये आप गूगल पे सर्च कर लो, यूट्यूब के सर्च कर लो, आपको बहुत ही कम जो है इसके रिलेटेड नॉलेज मिलेगी। लेकिन याद रखें ये वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा, क्योंकि इसके अंदर जो मैंने टेक्निकल चीज़ों को दर्शाया गया है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको 100% इंटरव्यू पास होने के लिए सहायता प्राप्त होगी। तो दोस्तों इन दोनों में से यानी कि Standard Wire और Solid Wire में से हमारे लिए बेस्ट कौन सा है उसकी शुरुआत करने से पहले बता दूं कि मेरा नाम है NiketShah, आप मुझसे कई सारी सोशल मीडिया वेबसाइट्स के जरिए जुड़ सकते हो। तो दोस्तों Standard Wire की सबसे पहले बात करें तो Standard Wire में इट्स छोटे-छोटे वायर्स रहते हैं। आप देख सकते हैं छोटे-छोटे वायर्स के टुकड़े मिलाकर एक वायर बनाया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं Standard Wire. जबकि Solid Wire की बात करें तो इसमें एक ही मेटल कोर का इस्तेमाल किया जाता है, एक ही पूरा कोर रहता है और उसके ऊपर डायरेक्टली परत चढ़ाई जाती है, मतलब इंसुलेटर की परत रहती है, प्लास्टिक या रबर जो भी रहेगा। जबकि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि छोटे-छोटे कोर का इस्तेमाल करके एक वायर बनाया गया है जिसको हम बोलेंगे Standard Wire और इसको हम बोलेंगे Solid Wire. सबसे पहले डिफरेंस समझ में, हालांकि ये टेक्निकल डिफरेंस नहीं है, ये एक बेसिक डिफरेंस है जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है Standard Wire और Solid Wire के बीच में। लेकिन हमारा जो सवाल रहता है कि भाई ये दोनों में से कौन सा सही है हमारे लिए, करेक्ट? तो उसको थोड़ा सा मैं आगे लेकर जाता हूँ। तो सबसे पहले क्रॉस एरिया सेक्शन की हम लोग बात करते हैं। क्रॉस सेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो इसका जो कोर रहता है वो पूरी तरह से उसके स्किन के साथ में अटैच रहता है। आप देख सकते हैं ये कोर है बीच का और ये उसके स्किन है। जबकि Standard Wire की कोर की बात करूँ, कॉस्ट, क्रॉस सेक्शन की बात करूँ तो उसमें एयर गैप्स आपको नजर आएंगे, क्योंकि इसमें छोटे-छोटे तार है जिसकी वजह से बीच में क्या रहेगी, एयर गैप्स रहेगी, करेक्ट। ये दोनों में आपको एक टेक्निकल डिफरेंस समझ में आया। दोनों की थोड़ी सी फीचर्स की बात करें, क्योंकि हमें समझना ये है कि हमारे घर के बाहर और हमारे घर के अंदर कौन से वायर का इस्तेमाल करें हमारे लिए कॉस्ट इफेक्टिव, यानी कि जिसमें कम से कम बिजली का बिल आए तो हमारे लिए कौन सा सही रहेगा, ये हमें समझना है। तो सबसे पहले उसको कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं, बाद में टेक्निकल तौर पे हम लोग जाएंगे। Standard Wire जो रहता है एक प्रकार से देखें तो फ्लेक्सिबल रहता है, उसको मैनेबल भी बोल सकते हैं। फ्लेक्सिबल का मतलब होता है, मान लो कि आपके घर के अंदर आप वायरिंग कर रहे हो और समझो आपने जो कंसील वायरिंग कर रहे हो, तो कंसील वायरिंग के अंदर जब ये वायर डालते हो तो आप फ्लेक्सी वायर का यूज़ आसानी से कर सकते हो, क्योंकि फ्लेक्सिबल रहता है। Standard Wire रहता है ना, वो फ्लेक्सिबल रहता है, आराम से कोई भी दिशा में कोई भी आराम से टर्न ले सकता है। जबकि यही Solid Wire में अगर आप करोगे ट्राई तो बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा।
या Solid Wire जो है थोड़ा सा भी आप बैंड करने की कोशिश करो तो क्रैक भी हो सकता है ना, टूट सकता है वायर। जबकि फ्लेक्सी वायर यानी कि Standard Wire में ये फ्लेक्सिबल होने की वजह से ये टूटने की संभावना ना के बराबर रहती है। इसको स्प्लिट नहीं कर सकते, मतलब स्प्लिट नहीं होगा, टूटेगा नहीं, यही मैंने आपको यहाँ पे उसके फ़ायदे बताए मैंने सबसे पहले, ठीक है। लचीलापन इसमें बहुत ही खासियत है और ये लचीलापन होने की वजह से ही हम लोग उसको सर्किट बोर्ड में, स्पीकर वायरिंग के अंदर, electrical मैकेनिज्म में हम लोग इस्तेमाल करते हैं। खास करके मैं और एक एग्जांपल देता हूँ। अगर मान लो आपकी गाड़ी है, कार है, उसके दरवाजे में कई सारे वायर जाते हैं, करेक्ट। दरवाज़ा बार बार बंद चालू, खोलना बंद खोलना बंद करते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि अगर Solid Wire रहेगा तो वो टूटने की संभावना बढ़ जाती है, जबकि Standard Wire लचीलापन होने की वजह से Standard Wire के अंदर वो टूटने की संभावना ना के बराबर हो जाती है। तो ये एक फ़ायदा रहता है, ये तो ये एक एडवांटेज है Standard Wire के अंदर। अभी मैं बात करता हूँ Solid Wire के अंदर की। Solid Wire की बात करें तो ये वेदर रेजिस्टेंस है, एंटी करोजन है, लो कॉस्ट है। अभी वेदर कंडीशन को झेलने वाला है। अभी मतलब क्या रहता है, इसमें एक single कोर होने की वजह से सबसे पहला तो उसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बहुत ही कम हो जाता है, क्योंकि अगर Standard Wire की बात करें तो उसके अंदर काफ़ी सारे छोटे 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 वायर का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से मैन्युफैक्चरिंग की जो कॉस्ट रहती है वो बढ़ जाती है, जबकि इसके अंदर एक ही कोर होने की वजह से जो उसकी जो कॉस्टिंग रहती है हमें सस्ता पड़ता है। वेदर कंडीशन को रजिस्ट, इसका जो कोर जाड़ा होने की वजह से, आवरण बाहर का उसके साथ में अच्छी तरह से लगा होने की वजह से बाहर के जो टेम्परेचर को झेलने की ताकत है इसको, बाहर के अलग अलग जो वेदरिक कंडीशन रहता है, बारिश के मौसम रहे या कोई भी प्रकार का वेदर कंडीशन रहेगा, उसको झेलने की ताकत रहती है। तो ये हिसाब से अगर मैं Solid Wire की बात करूँ तो घर के बाहर के हिस्सों में आप Solid Wire का इस्तेमाल बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, खास करके बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, व्हीकल कंट्रोल्स के अंदर, जहाँ पे बाहर की तरफ वायर है कुछ, आउटडोर एप्लीकेशंस के अंदर। अभी मान लो कि आपका एक बंगलो है, आजू बाजू में कुछ लाइट्स लगानी है बंगलो के, तो आप वेदरिक कंडीशन, क्योंकि वो हमेशा लाइट के वायर तो आप निकालने वाले नहीं है, वो परमानेंट रहेंगे, तो वहाँ पे वेदरिक कंडीशन रोज़ चेंज होती है, तो उसके लिए वहाँ पे आप इस्तेमाल क्या करोगे, Solid Wire का। अभी ये तो मैंने आपको फीचर्स बता दिए, लेकिन इसमें कोई टेक्निकल स्पेसिफिकेशन नहीं बताया। टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के लिए हमें समझना पड़ेगा उसका करंट फ्लो को, कि Standard Wire और Solid Wire में से करंट के ऊपर पूरा खेल रहता है वो किस प्रकार से, क्योंकि कि हमें जो बिजली का बिल आता है वो करंट के अनुसार आता है, करेक्ट। तो इसके लिए करंट किसमें बेहतर जाएगा, करंट में कितना कैसे फ़ायदा हो पाएगा, ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है। ये पूरा टेक्निकल तौर पे समझना बहुत ज़रूरी है Standard Wire और Solid Wire के केस में। आगे बढ़ने से पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे ऑनलाइन कोर्सेज चालू कर दिए, खास करके Electronics, electrical, electrical के अंदर wireman, motor rewinding, home appliances repairing, solar का कोर्स है, वैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, PlusPointTraining, जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर से सीखना चाहते हो तो W W W dot PlusPointOnline dot com ये वेबसाइट पर विजिट करके आप आसानी से ऑनलाइन कोर्सेज सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, इस पर केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी भेज दूंगा। तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग देखते हैं कि करंट स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन के अनुसार हमारे लिए Standard Wire अच्छा रहेगा या Solid Wire के अच्छा रहेगा। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे Standard Wire और Solid Wire की, तो अगर मैं इलेक्ट्रिशियन हूँ तो मुझे अगर करंट कितना जाने वाला है एक वायर में से ये जानना बहुत ज़रूरी है। अगर मान लो कि मैं माइक्रोवेव या बड़े-बड़े अप्लायंसेस चला रहा हूँ तो वहाँ पे मुझे वायर का जो गेज लेना पड़ेगा वो जाड़ा वायर लेना पड़ेगा। अगर मैं नॉर्मल इक्विपमेंट चला रहा हूँ, नॉर्मल एप्लीकेशन चला रहा हूँ, तो वहाँ पे छोटा गेज का वायर भी मेरे लिए सफिशिएंट रहेगा। करेक्ट? ये एज एन इलेक्ट्रिशियन आपको जानना ज़रूरी है। अभी यहाँ पे वायर चुनने की जब भी बात आती है तो यहाँ पे एक समझना पड़ेगा Skin Effect को। अभी Skin Effect क्या है, इससे वायरिंग का क्या लेना देना है। तो दोस्तों होता क्या है कि जब भी वायर से करंट पसार होता है तो उसके अंदर निर्माण होता है Skin Effect. अभी इसको थोड़ा टेक्निकल तौर पे समझते हैं। मान लो कि एक आपके कोर वायर है, मतलब ये आपका Solid Wire है, इसमें एक सिंगल कोर आपको नजर आ रहा है, करेक्ट? तो आपको क्या लगता है जब भी इसमें से करंट बहेगा तो क्या पूरा वायर में इक्वल करंट बहने वाला है, मतलब पूरे कोर में इक्वल करंट बहता है? नहीं बहता है। क्यों नहीं बहता है? और इसी का कारण है, इसको हम लोग बोलते हैं Skin Effect. होता क्या है कि जब भी वायर में से करंट पसार होता है तो बीच वाला जो हिस्सा रहता है वहां पे कम करंट फ्लो होता है, जबकि बाहर वाला जो हिस्सा है यानी कि ऊपर वाला जो हिस्सा है, जो कि खास करके ये वाला हिस्से की बात करूं, वहां पे करंट ज़्यादा बहता है, यहाँ पे करंट कम रहता है और यहाँ पे करंट ज़्यादा रहता है, और इसी को हम लोग बोलते हैं Skin Effect. आप बोलेंगे यार ये ऐसे कैसे है, पूरा तो जाना चाहिए सेम। अब इसको और थोड़ा टेक्निकली समझते हैं। जब भी करंट बहता है एक कोई भी कंडक्टर में से, तो बीच में उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स बहते हैं और इलेक्ट्रॉन्स पैदा करते हैं मैग्नेटिक फील्ड को। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा है, उसके बाहर की तरफ भी होता है वायर के और अंदर की तरफ भी रहता है। ओके, जब भी इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होता है कोई कंडक्टर में से तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, इतना तो आपको मालूम है। अभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड होता क्या है कि जब भी उसमें से बहता है करंट तो यहाँ से बीच वाले एरिया में से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा बहता है, क्योंकि ये एरिया बहुत ही पास पास में, तो यहाँ पे ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। और जबकि ये वाले यानी कि बाहर की स्किन वाली जो परत है, यानी कि लास्ट वाली जो परत है, उस पर जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा वो काफ़ी कम होगा। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड करंट कम जनरेट होने का रीज़न क्या है वो पहले समझ लेते हैं कि जब भी करंट जब भी बहता है तो यहाँ पे इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक जो रहता है वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होता है। इलेक्ट्रॉन्स बीच में से ज़्यादा फ्लो हो गए तो ज़्यादा फ्लो होने की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा जनरेट होगा, यहाँ पे फ्लक्स ज़्यादा जनरेट होगा। यहाँ पे फ्लक्स ज़्यादा जनरेट होने की वजह से इम्पीडेंस यानी कि रेजिस्टेंस ज़्यादा मिलेगा।
और रेजिस्टेंस ज़्यादा मिला तो करंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की जो मूवमेंट रहती है, उसका जो फ्लक्स रहता है वो कम रहता है, और यहाँ पे कम फ्लक्स होने की वजह से जो रेजिस्टेंस रहता है वो भी कम रहता है, उसकी वजह से करंट बहने की जो ताकत रहते हैं वो ज़्यादा रहती है। समझ में आया? यानी यहाँ पे फ्लक्स ज़्यादा है और यहाँ पे फ्लक्स कम होने की वजह से यहाँ पे कम करंट बहता है और यहाँ पे ज़्यादा करंट बहता है। इतना समझ में आया? इसके अलावा बात करें डीसी सप्लाई की, अगर मैं आपको एसी सप्लाई और डीसी सप्लाई की बात करूँ तो डीसी में कोई भी प्रकार का फ्रीक्वेंसी ना होने के कारण डीसी में इसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता। अगर मैं इस वायर में से, मान लो कि Standard Wire है, मतलब ये नॉर्मल हमारा Solid Wire है, अगर इसमें से डीसी सप्लाई में पसार करता हूँ तो इसमें Skin Effect नहीं होगा, जबकि ये Skin Effect किसमें होगा, एसी सप्लाई में होगा, क्योंकि एसी सप्लाई में फ्रिक्वेंसी रहती है। अगर कम फ्रिक्वेंसी है तो बीच वाला जो एरिया जो रहता है वहाँ पे आपका कम करंट बहेगा, जबकि ये वाला इतना एरिया में आपका ज़्यादा करंट बहने वाला है। अगर फ्रिक्वेंसी में बढ़ा दूँ तो आपका जो बीच वाले हिस्से में से कम करंट बहेगा और इतने ही एरिया में से करंट बहने वाला है। बात समझने वाला, इतने एरिया आपका वेस्ट हो रहा है। आप देख सकते हैं इसमें इतना एरिया वेस्ट हो रहा है, इसमें इतना एरिया वेस्ट हो रहा है, करंट खाली इतने में से ही आपका पसार हो रहा है। समझ में आ रही है बात? देखिए अगर मैं 20 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, मतलब 20 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इतने एरिया का इस्तेमाल हो रहा है, जबकि अगर मैं फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दूं तो मैं खाली इतने में से ही मेरा करंट पसार हो रहा है। ये आपको प्रॉपरली समझना पड़ेगा, थोड़ा टेक्निकल है, जो लोग नए हैं तो उनको टेक्निकली समझने में थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर होगी, लेकिन इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए। इस चीज़ को बचाने के लिए हम लोग, अभी मैं इसको थोड़ा सा और डिटेल में बताने की कोशिश करता हूँ कि अगर फ्रिक्वेंसी बढ़ती है तो हमारा जो Skin Effect जो रहता है वो भी बढ़ता है, डायामीटर अगर बढ़ता है तो Skin Effect भी बढ़ता है। इसके लिए शेप भी कंसीडर किया जाता है, नेचर ऑफ मटेरियल यानी कि मटेरियल के हिसाब से भी ये जो Skin Effect जो रहता है उस पर निर्धारित होता है। तो काफ़ी सारी चीज़ों पे Skin Effect रहता है। Skin Effect तरीके एक तरीके से बताऊँ तो एक प्रकार से रेजिस्टेंस पैदा करता है जो आपके करंट के फ्लो को नियंत्रित करता है। तो इतना सारा बात करने के बाद ये तारण आता है इसके अंदर कि अगर एक वायर Standard Wire की बात करूं और Solid Wire की बात करूं तो Solid Wire में सिंगल कोर होने की वजह से जो Skin Effect जनरेट होगा वो बीच में कम करंट आएगा, बाजू में से यानी कि बाहर के हिस्सों में से ज़्यादा करंट फ्लो होने वाला है, यानी कि करंट लॉसेस जो रहेंगे वो ज़्यादा हो गए एज कंपेयर टू स्टैंडर्ड। यानी कि अगर मैं Skin Effect को बचाने की बात करूं तो यहाँ पे एक प्रकार का वायर आपको मिलता है, ये हेलो वायर्स बोलते हैं इसको हम लोग। इसका इस्तेमाल जो रहता है खास करके जो रेलवे जो इंजन्स रहता है या आप लोकल ट्रेन्स देखोगे उसके ऊपर की जो वायर रहती है ना उसको हेलो वायर्स बोलते हैं। उसके बीच में ऐसा कोर रहता है ना कि बीच वाले हिस्से में कुछ नहीं रहता है और आजू बाजू हिस्से में छोटे छोटे कोर से बना हुआ है, स्टैंडर्ड जैसा रहता है, लेकिन बीच वाला हिस्से में कुछ नहीं रहता है।
इस प्रकार के वायर का हम लोग ट्रेन के आपने देखे रहेंगे जो इंजन्स रहते हैं उसके ऊपर जो electrical जो पार्ट रहता है वो कुछ इस प्रकार के वायर का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो Standard Wire अच्छा है कि Solid Wire अच्छा है, कौन सा अच्छा रहेगा हमारे लिए? अगर मैं आपको ये Skin Effect भी पूरा समझा लूँ तो मैं आपको एक शॉर्टकट में बता दूँ इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज। अगर आप Solid Wire इस्तेमाल कर रहे हैं तो Solid Wire अगर ज़्यादा गेज का लोगे तो आपका करंट लॉसेस बढ़ जाएगा। अगर आप घर के बाहर इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप Solid Wire का इस्तेमाल करो। Standard Wire का इस्तेमाल जो है घर के अंदर की तरफ ज़्यादा बेहतर रहेगा और Standard Wire जो रहेगा वो ज़्यादा किफ़ायती, ज़्यादा मामलों में हमारे लिए बेहतर रहेगा। भले थोड़ा महंगा है लेकिन उसमें करंट लॉसेस कम होने की वजह से हम लोग electrical बोर्ड में हमारे जो अप्लायंसेज है उसके लिए Standard Wire का प्रयोग करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। Solid Wire जो हमारे घर के बाहर के लिए सही रहेगा, करंट कंजम्पशन थोड़ा सा ज़्यादा होगा भले, लेकिन वो वेदर कंडीशन को झेलने की ताकत रखने की वजह से बाहर की तरफ आप Solid Wire का इस्तेमाल करो। इन शॉर्ट आपके घर के अंदर Standard Wire का इस्तेमाल करो और घर के बाहर Solid Wire का इस्तेमाल करो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। दोस्तों थोड़ा सा टेक्निकल ज़रूर वीडियो था, दो तीन बार वीडियो का आप देखोगे तो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा। ऑनलाइन कोर्सेज के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है जिस पे आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आ रहेगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए वीडियो को, और प्लीज़ कमेंट में लिखिए कि वीडियो आपको कैसा लगा और अगला वीडियो आपको कौन सा चाहिए तो ज़रूर मैं बनाने की कोशिश करूँगा। चले दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए और आप उस वीडियो को अच्छी तरह से आपके नॉलेज में, आपके दिमाग में उतार सकते हो। चले आज के लिए इतना ही। Thanks for listening.